गुड मॉर्णिंग बच्चो आज का अमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश लास्ट ताम जब इंग्लिश का सब्जेक्ट था तो हमने सीखा था शीक्स और सेवन तो सेवन के बाद क्या आता है एल तो आज हम लिखेंगे एट एट का स्पेलिंग क्या होता है यह यह पे देखो म मैंने काउंट क्या किया है स्टार उनको हम काउंट कते हैं वान टू थ्री फोर फाइट सेवन एट ओके यहां पे देखो मैंने होरिजन्टल और वर्टिकल लाइन में एट लिख दिये हैं बाकी जो बॉक्स बचे उसमें आपको खूद लिखना है ओके तो चलो स्टाट करत है एट तो एट किस तरह से लिखते है पहले एक सेमी सरकल बना के फिर सामने की साइट पर सेमी सरकल बनाना है फिर उस सरकल को कंप्लीट करके उपर का सरकल कंप्लीट करना है ओके इसी तरीके से देखे तो पहले हमें क्या बनाना है एस फिर उल्टा एस तो क्या बन जाएग एड किस तरह से देखो पहले हमें बनाना है एस्वी एंट सन हो गया फिर यहां से रिवर्स एस तो बन जाएगा एड और एड का स्पेलिंग क्या होता है क्या होता है स्पेलिंग吗 तो यह देखों मैंने यह एक लाइन कंप्लीट कर दी है बागी की जो लाइन है वो आपको खुद कंप्लीट करनी है और फिर इसको लिखेंगे हम टेक्स्बुक में तो चलो देखते हैं टेक्स्बुक तो यह देखो बचो यह है हमारा टेक्स्बुक का पेज नमबर 9 ओके पेज नमबर 9 पर यहां पे देखो हमको सबसे बड़ा 8 दिया है उनको हम पहले क्या करेंगे? तो यहां से स्टार्ट करके एसे कव बना के फिर इसे नीचे जाना है फिर इस सरकल को कम्प्लिट करके उपर तो यह बन जाएगा 8 ओके और यहां पे देखो क्या दिया है? एपल्स कितने एपल्स है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 अब देखते हैं नीचे तो नीचे हमें 2 लाइन से उसमें ट्रेसिंग दिया है और नीचे की 4 लाइन में हमें खुद लिखना है तो चले पहले लिखते हैं ट्रेसिंग करते हैं तो यहां बीच में से start करके एक से मी सरकल फिर नीचे फिर इस सरकल को complete करते जाना है ओके दो सरकल आपनीचे बना देने नहीं है यह रोंग है ओके इसकी मेथर औरिज्णल मेथर क्या है? यहां से एसे कव करके फिर इस तरह से करना है यह करेंगे यह से तो यह wrong है इस तरह से 8 लिखते हैं नहीं है 8 लिखते हैं इस तरह से ओके इस तरह से यह दोनों लाइट आपको complete करने है फी नीचे जो box दी है उसमें हमें खुद लिखना है तो यह dot के उपर रखे मैंने pencil पहले बनाई है यह मैंने asian sun और फी reverse asian sun तो यह क्या बन जाएगा eighst 8 ओके एकदम easy method है यह पहले बना दिया asian sun फी ultra asian sun तो यह बन गया 8 eighst 8 ओके इस तरह से बोलते जाना है spelling बोलना compulsory है spelling बोलते जाना है और लिखना है eighst 8 क्या बोलना है eighst 8 eighst 8 ओके क्या बोलना है eighst 8 इस तरह से आपको यह नीचे की three lines complete करनी है और उसके बाद लिखना है nine तो चलो देखते हैं nine तो यह देखो बचो यह है n-i-n-e nine मैंने same is horizontal और vertical line में nine लिख दिया है उपर nine का spelling भी लिखा है क्या है nine का spelling n-i-n-e nine और nine star बनाए चलो count करते हैं one two three four five six seven eight and nine nine okay तो यहां पर जो box बचे हैं उसमें आपको क्या लिखना है खूद लिखना है तो चलो के से लिखते हैं सिखाती ओके सबसे पहले बनानी है एक छोटा सा semi circle फिर उपर line फिर वही सरी वर्षा के नीचे तक line करनी है ओके चलो फिर से सिखाती उपेले बनाना है एक semi circle बन गया फिर उपर इसको touch करना है फिर वही सरी वर्षा के नीचे line करनी है तो क्या बन जाएगा n i n e 9 क्या बनेगा n i n e 9 इस तरह से ये पूरी line से उसको हम क्या करेंगे complete करेंगे और 9 का spelling बोलना compulsory है क्या है 9 का spelling n i n e 9 ओके इस तरह से मैंने ये पूरी line है वो complete कर दी है इस तरह से आपका page complete करना है और फिर लिखना है text book में तो चलो देखते है text book तो ये देखो बचो ये है हमारा text book का page number 10 और यहाँ पे देखो 9 लिखा है उपर एक बड़ा सा line 9 दिया है उसको हमें क्या करना है trace तो यहाँ से बनाएंगे हम ये semi circle फिर वही से जाएंगे उपर और फिर नीचे तो यह क्या बन चाएगा हमारा 9 और यहाँ पे देखो क्या दिया है santa claus कितने है 1,2,3,4,5,6,7,8,9 और 9 का spelling क्या है n,i,n,e तो यहाँ पे देखो पेले उपर की two lines से उसमें tracing है और नीचे की four lines से उसमें हमें खूद लिखना है तो सबसे पहले करते हैं tracing तो यह रखी मैंने यहाँ पे pencil यह बनाया एक semicircle फिर उपर line और फिर नीचे line पहले क्या बनाना है एक semicircle फिर उपर जाना है और फिर नीचे जाना है तो क्या बन जाएगा a9,a9 ओके इस तरह से two lines complete करनी है बाद में जो box से उसमें हमें खूद लिखना है तो चलो देखते हैं किस तरह से लिखते हैं सबसे पहले बनाऊंगी एक semicircle फिर उपर और फिर नीचे इस तरह से ये complete करना है और 9 का spelling compulsory बोलते जाना है क्या होता है 9 का spelling इस तरह से हमें इसके numbers के साथ इसके spelling भी आ जाएंगे ओके तो यह हो गया हमारा 9 यह page आपको complete करना है और सब कुछ complete हो जाए उसके बाद photos कीच के मुझे send करना है ओके पाई बाई झाल